कि यस प्रेंट्स कैसे आप लोग चलिए अब हम लोग रिडेम्शन ऑफ डिवेंचर कंसेप्ट को स्टेडी करेंगे और इसकी प्रॉब्लम्स को संदेंगे तो पहले समस्ते हैं रिडेम्शन ऑफ डिवेंचर्स कि रिडेम्शन ऑफ डिवेंचर्स डिवेंचर्स आप समझते हैं अगर हम कुछी डिवेंचर्स को इस्यू कर रहे हैं तो कंपनी की बुक्स में पैसा आ रहा है तो बेंक अकाउंट डिवेंट टू एक तरह से एंट्री यह बनते हैं परसेंटेज डिवेंचर्स तो डिडेम्शन का मतलब है रिपेमेंट इसी को हम कह सकते हैं रिपेमेंट औफ डिवेंचर्स तो इसकी एंट्री क्या बनेगी परसेंटेज डिवेंचर अकाउंट डिवेंट टू बैंक ठीक है अब रिडेम्शन ऑफ डिवेंचर्स कई तरीके से हो सकता है इनी तरीकों को हमें सीखना है एक होता है इन लम्सम लम्सम का मतलब है पूरा डिवेंचर्स एक ही बार में हमने पे कर लिया एक होता है इन इंस्टॉल्मेंट हम डिवेंचर्स रिपे करने हैं और इसमें हमने मल्टीपिल इंस्टॉल्मेंट दे हम अपने ही डिवेंचर कंपनी में जाके फ्राम मार्केट एंड कैंसल रहां अब यह थोड़ा सा टेक्निकल हो गया इसका मतलब क्या है पहले दो केस में हम डिवेंचर ओल्डर से डारेक्ट कॉंट्रेक्ट में थे कि किसी को जैसे लंसम में दीन है तो हम डिवेंचर ओल्डर को चेक देते थे इंस्टॉल्मेंट में देना तो भी हम डिवेंचर ओल्डर को चेक दे रहे थे लेकिन जो तीसरा क्यास है बाइपर चेजिंग फूल डिवेंचर तो जो डिवेंचर से मेरे वो लिस्टेड है इस टाक एक्सचेंज घ्न मैं मार्केट में उट्रेड हो रहा है मुझे टमस है कि मुझे 100 रूपीश पलगा देरे करना यह diferencia के टाइम पर टम स्टी डीटू एनी कंडिशन डीटू एनी सिनेरियो आज की डेट में वह डिवेंचर मेरा स्टॉक एक्षेंज पर नाइटी सेवन रुपीच पर ट्रेड कर रहा है की इसका मतलब है कि मैं भी जाके वह डिवेंचर 1927 बहुता हो तो निअन आपस में अपनी लाइबिल्टी से कैंसिल कर दिया तो यह आपको इस वाले फोर्षन पर ज्यादा फोकस करना है और चौथा जो है वह वाइक रेटिंग कि सिंकिंग फंड कि यह हमारे यह दो जो पॉर्षन है यह एक्जाम पॉर्ट आप व्यू से हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है कौन से एक तो ओन्डेवेंचर वाला और सिंकिंग फंड वाला एक्जाम में मैक्सिमम आपको यही दो चीने मिलेंगी ओन्डेवेंचर एंड सिंकिंग फंड ठीक है चलिए एक्जाम्पल्स हम लोग समझ लेंगे कैसे क्या होगा फुरासा श्टड़ी व अब एक एक करके हम कंसेप्ट को सीखते हैं तो पहला की कंसेप्ट है कि रिडेंशन है कि इन लंप सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए का कंपनी इस्यूर्ट कि देवेंचर प्रूपीस 10 lakh in January 2015 and redeemed on 31 December 2019 तो जब जन्वरी 2015 में एंट्री होगी तो कंपनी की बुक्स है ध्यान रखिएगा तो कंपनी की बुक्स में एंट्री होगी बैंक एकाउंट डेबिट तू त्वेल पर्सेंट डेवेंचर अप्र। दसलाथ अधार पैसे यह पैसे उसे मिल गए। और मार्च 19, 31st मार्च 19 को के एंट्री होगी, 12% डेवेंचर अकाउंट डेबिट टू बैंक, 10 लाट अब आपने देखा, एक ही बार में मैंने रिडियम कर दिये, तो यह एंट्री मेरी इशू की एंट्री हो गई, और यह मेरी रिपे या रिडम्सम की एंट्री हो गई, ठीक है फ्रेंड्स, चलिए, अब मैं दूसरा केस लेता हूँ, दूसरे केस में, concept है, redemption in enamente यद्स ऱ्सक्र रूब्सार्म अंग्स कुप्ण एक कर्दूए रू रींग ऱ्सक्राइब तो बौस्पोस बॉबब अबब एक ग्यांप यद्सक्राजब्स प्यब्सर प्रिशुचा फिसन प्याइंग प्यांग इसन्ससित करें घ्ट बीजर्ट इंग इन सब्सक्राइब कि अब यही क्वेश्चन है जो हमने पहले किया था लेकिन उन्होंने का कि अब थर्टी प्लस मार्श तूजन नाइंटीन से उसने रेंशन करना शुरू कर दिया है तो जन्वरी 2015 में एंट्री क्या होगी बेंक अकाउंट डेविट्ट्टू 12% डेवेंचर्स तसलाग से मार्श 2019 एंट्री क्या होगी 12% देवेंचर्स एकांट डेविट्टू बेंक कितना यस पाच एक्ष एक्वल इंस्ट्रालमेंट है तो दो लाग रोपेड़ी क्या है फिर मर्स 2020 में भी एंट्री होगी 12% डेवेंचर्स टू डेवेंचर्स डू बेंक दो लाग्ड्स March 2021, 12% वेंचर, 2 बंक, 2 लाग, मार्स थूच 000फंटीटर ड्वल्वर्सें ड्व cognition्स तुबैंग तौ लॉग कर्फिड मॉर्स तूच थौज परंटर्स्थ टौ थौ थौनग। ट्वेल परंस्टर्स डिवेंचर्स टुवेंग दोला इसमें ध्यान देने बाली बात है इंट्रेस्ट शैल भी चार्ज्ट अन आउट्टेंडिंग अमाउंट ओफ डिवेंचर इन इसा निया इंट्रेस्ट दसलाग पर चार्ज बता रहेगा इंट्रेस्ट भी कम होता जाएगा यह कंसेप्ट हुआ अब जो तीसरा कंसेप्ट है वह कंसेप्ट है मारा ओन डिवेंचर का यह बहुत इंपोर्टेंट कंसेप्ट है सीख लीजें तीसरा कंसेप्ट पर्चेस ओन डिवेंचर फ्रॉम मार्केट एंड कैंसिल देंड परचेश ओन डिवेंचर फ्रॉम मार्केट एंड कैंसिल अब यहां पर कुछ टीन है मैं आपको बता दूं एक कंसेप्ट है कम इंट्रेस्ट का और एक कंसेप्ट है एक्स इंट्रेस्ट प्राइस का यह कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है जब भी कोई हम डिवेंचर खरीदेंगे तो हमारी एंट्री क्या होगी ओन डिवेंचर एकाउंट डेविट चुकि हमने अपने डिवेंचर खरीदे हैं टू बैंग यहीं एंट्री यहां पर भी होगी ओन डिवेंचर टू बैंग फरक सिर्फ यह होगा कि आपको किस प्राइस पर खरीदे हैं वो आपको सुमझा है क्वेस्चन में फूछ थोड़ा सा क्रेट कर देता हूं कि सपोज कर लिजे इंट्रेस्ट जो डेट हैं वो थर्टी फस्ट सेप्टमबर और थर्टी फस्ट मार्च है ठीक है इंट्रेस्ट की डेट जो है ठीक है कंपनी पर्चेस्ट वन थाउजन देवेंचर एड नाइनटी सेवन कम इंट्रेस्ट ओन 1 दिस्टमबर 2018 नट्रेस्ट और यह जो डेवेंचर सें वही हमारे डेवेंचर सें 12 परसेंट वाज़े हैं तो यह 12 परसेंट की डेवेंचर सेंट अब आपने कब खरीदे हैं एक दिस्टमबर 2018 को मैं एक ही क्वेश्चन में दोनों कंसेप्ट लगा लेता हूं सब्सक्राइब कर लिजे कंपनी इसमें लिखते हैं परचेज बन थाउजन ट्वेल परसेंट डिवेंचर्स एट नाइन्टी सेवन X-Interest on 1 December 2018 कि इसमें मैंने कम इंटरेस्ट लिए इसमें एक इंटरेस्ट लिए ठीक है तो अब आपको पता है कि जब आपने एक डिसमबर को परचेज की हैं तो लास्ट इंटरेस्ट इनको जो भी इन्वेस्टर होगा वह से कम मिला हुगा 30 सेप्टमबर को मिला होगा तो 30 सेप्टमबर से अक्टोबर और नौवंबर दो महीने का व्याज आपको देना है तो इंट्रेस्ट अकाउंट डेविट होगा कितने से 1000 विंचर से एक लाग पे बारा परसेंट से दो महीने का व्याज यह होता है 2000 व्याज यहां पर भी इंट्रेस्ट अकाउंट डेविट कितने से करेंगे हम 2000 से अब यह प्राइस कौन सी थी कम प्राइस थी और यह प्राइस थी एक्स प्राइस के डिवेंचर एकाउंट हमेशा डेविट करेंगे हम एक्स इंट्रेस्ट प्राइस से इसका मतलब है कि बैंक में जो प्राइस आएगी वह कौन सी होगी कम इंट्रेस प्राइस अब इस क्वेश्चन में हमें यह गिविन है कौन सी गिविन है कि 97 पर हमने खरी रहे हैं तो 97 थाओंग दो हजार रुपए आपका व्याज हो गया इसका मतलब डिवेंचर के अगेंस में आपने कॉस्ट कितनी दिया इस क्वेश्चन में जो दूसरा पार्ट है उसमें हमें यह गिविन है कि हमने 97 थाओंग एक्स प्राइज खरीदी है यह गिविन है तो पेमेंट कितनी हो जाएगी इसमें टोटल 99 थाओंग यानि कि अब यह आपकी कम प्राइज बनेंगे तो बेसीकली कम इंट्रेस्ट प्राइज क्या होती है एक्स इंट्रेस्ट प्राइज में जब आप इंट्रेस्ट पोर्शन को जोड़ देते हैं तो वह आपकी कम इंट्रेस्ट प्राइज रहती है कम का मितलब होता है including interest और x का मतलब होता है excluding interest ठीक है जी आप सो basically आपने demensure खरीद लिए चाहे वह कम पर खरीदेँ हो जाहे एक सब्सक्राइब ठीक है अब आप Cansl कर रहे हैं कैंसिल ओन डिवेंचर्स पर्चेज जो आपने किये थे वह आपने क्या किया चलिए मैं दुबारा से लिख दीता हूं कि पर्चेज एंड कैंसिल ओन डिवेंचर्स इसको प्रॉपर करते हैं थोड़ा से मैंने वो कंसेप्ट एक्सिंट्रेस्ट और कम्ट्रेस्ट लिए दिया था ना चलिए अब इसको जो इशू की एंट्री है वह होगी हमारी जैनवरी टूटाउजन फिप्टीन में इसको डूपर लूपर लूपर्षान बार स्टरी नाइट स्टरी एंड जास्ट्री एंड गर्री एंट्री एंट्यां rá क्क Prof. परकेस्ट समय क्टैस्ट के लिए सेन्गिछ मेशन थाग्टिन कना चाजर टुंक्दिकी। 20 मेश लिसे 3, Oklahoma! यह वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है अगर हम इम्मीडेट केंसलेशन के लिए ले रहे हैं तो कभी भी हम कि ओन डेवेंचर को डेविट ना करके हम सीधा डेवेंचर को भी डेविट कर सकते हैं तो इसके दो तरीके हैं हम एंट्री लिखेंगे 12 परसेंट डेवेंचर एकाउंट को डेविट करेंगे कितने से एक लाग से यह एक दिसंबर 2018 के एंट्री हो रही है इंट्रेस्ट एकाउंट डेविट करेंगे हम कितने से 2000 से थीक है यह आपको थोड़ा कंफ्यूज कर रहा है पहले में इसको प्रापर तरीके से पहले उन डेवेंचर से करके दिखाएंगे एक दिसंबर 2018 को पहले हम एंट्री करेंगे ओंडेवेंचर अकाउंट डेविट इंट्रेस्ट अकाउंट डेविट इंट्रेस्ट अकाउंट डेविट तो यह 97,000 यह 2,000 यह 99,000 97 एक इंट्रेस्ट था ना ठीक है फिर एक दिसंबर को हम कैंचल करेंगे अपने 12% डेवेंचर अकाउंट डेविट टू ओन डेवेंचर्स तू प्रॉफिट अन केंचलेशन हमारी बुक्स में डेवेंचर से एक लाग के खरीदेते हैं हमने 97,000 के तो तीन हजार का मुझे प्रॉफिट ऑन कैंसलेशन का फैदा हुआ है फिर एक दिसंबर 18 को यह जो प्रॉफिट ऑन कैंसलेशन है यह ट्रांसफर कर देंगे हम कैपिटल डिजर्ब में मैं आपको यह एंट्री करने के लिए स्जेस्ट करना किसी किसी बुक्स में इन दोनों एंट्रीज को मर्ज करके भी कर देते हैं इन दोनों एंट्रीज को मर्ज करेंगे तो एंट्री बनेगी 12% डिवेंचर अकाउंट डेविट एक लाग से तू तू ने इंट्रेस्ट अकाउंट डेविट हो जाएगा आपका दो एजार से पेमिन्ट होगी आपकी नाइंटी नाइन थाउजन की कि और प्रॉफित आन कैंसलेशन तीन हजार का यह एंट्री होती है किसी-किसी बुक्स में बट I always recommend कि आप यह एंट्री पास करें क्योंकि पहले आप ओंडेवेंचर की एंट्री पास करें फिर इमीडियेटली कैंसल की एंट्री पास करें आप देख रहें ना एक तारिक को ही मैंने कैंसल कर दिया इस एंट्र को पास करने के benefit यह है कि हमें दोनों एंट्री सेपरेट सेपरेट दिखती है तो यह एडवाइजेबल नहीं है बट यह मैंने इसलिए भी पढ़ा दिया कि कल के दिन अगर किसी बुक्ष में दिया हो तो आप करेंगे सर यह तो मैंने पढ़ा ही नहीं है आपने तो मुझे किसी कली कभी कभी बुक्ष में आता है इसको भी पढ़ते हैं आप पर चेश्ट वह रूण डिवेंचर्स एंड है यह रंड देबिश्ण देवें पर नच्टिश्ट विवेंचर्स और इसेल इन मार्केट यह थोड़ा ब्रॉड कंसेप्ट है इसले इसको थोड़ा समधाना पड़ेगा जैन्वरी पंद्रा में आपने डिवेंचर इशू किये 30 क्या होई बेंक अकाउंट डेविट टू ट्वेल परसेंट डिवेंचर कितने के दस लाग की ठीक है अब आपने एक दिसंबर अठारा को ऑन्ड वेंचर्स पर्चेर्च कर लिए ए और गरत अग है एक सिंट्रर करेंगे अपहेंट diffic करेंगेे ओर वेन्चर इकाउंट डेविट parf ded रहाद रुकिये जब आप ध्मिडिए डेटली कंसिल टरन एकंट करेंगे करेंगे डिया इंवेंचमेंट की तरह रहें तो आपकी इंकपडेगे तू बैंक यह 97,000 यह 2,000 यह 99,000 चलिए अब नेक्स्ट इंट्रेस्ट डेट कब आएगी नेक्स्ट इंट्रेस्ट डेट आएगी 31st मार्च 2019 तो एंट्री आपने चूंकि डिवेंचर कैंसेल नहीं करें तो डिवेंचर इंट्रेस्ट कितना होगा दस लाग पे 12% से 6 महीने का साथ जार तू इंट्रेस्ट ओन ओन डिवेंचर कितना होगा एक लाग पे 12% से 6 महीने का छे जार तू बैंक यह हो गए आउट्साइडर जिने आप पे करोगे 31 मार्च को ही डिवेंचर इंट्रेस्ट की एंट्री होगी अब 31 मार्च 19 को ही पीएंडल में जाएगी तो पीएंडल में दो एंट्री जाएगी एक तो होगी पीएंडल अकाउंट डिवेंट्रेस्ट तू डिवेंचर इंट्रेस्ट दूसरी एंट्री होगी इंट्रेस्ट ओन ओन डिवेंचर टू पिए अब इंट्रेस्ट ओन डिवेंचर देखिए जब आपने खरीदे थे तो 2000 रुपए दिये थे फिर आपने 6000 बचा लिए तो टेक्निकली आपको 4000 रुपए की इनकम होगे इस तरीके से यह चलती जाएंगे एंट्री अब यहां पर दो ही ऑप्शन है ऑप्शन वन और ऑप्शन टू ऑप्शन बन में मैं ले रहा हूं कि ओन डिवेंचर्स कैंसिल कर दिये विद डिवेंचर्स ठीक है कि दूसरे में हम लिख रहे हैं कि ओन डिवेंचर्स को सोल्ड एट यह हम कब लेना चाहिए कि 28 फरवरी 19 को ले ले कोई बात नहीं कि 28 फरवरी की जगे 28 अगस्त कर दो 31 अगस्त को कर दो क्योंकि इससे इंट्रेस्ट का भी कंसेप्ट समझ में आपके तो ओन डिवेंचर्स ओल्ड एट 102 कम इंट्रेस्ट कॉन 31 अगस्त 19 मैंने कैंसल भी बता दिया और मैंने यह कर दिया चलो इनको कैंसल कर देते हैं 31 मार्च 19 को ठीक है जी कोई बाद में 31 मार्च 19 को आप एंट्री क्या पास करोगे कर दो कि कैंसल करने वाली 12 परसेंट डिवेंचर एकांट डेविट एक लाग से तो ओन डिवेंचर कितने के हैं 27,000 के तू प्रोफिट और कैंसलेशन तीन हजार एंड देन प्रोफिट और कैंसलेशन तू कैंसलेशन तू केपिटल रिजर्व तीन हजार है अब इसको दूसरी तरीके से लेखें अगर हमने बेचा हम बेच रहें 31 अगस्ट 19 को तो हमें आएंगे बैंक एकांट डेविट टू ओन डेवेंचर्स टू डेवेंचर्स इंट्रेस्ट और ओन डेवेंचर्स ठीक है यह एक लाग पर बारा परसेंट से एक सो चार रुपर पर बेच हो तो पांच महिने का यह पांच चार हो गया और यह होगा एक लाग चार रगक्र क्योंकि बैंक में तो कम इंट्रेस्ट रही जाएगी तो आपने बेचा कितने में डेवेंचर नाइंटीन नाइंटीनाइन तो अब 2000 आपने खरीदा था 97 में बेचा नाइंटीने तो थोजार का फायदा होगे तो एंट्री क्या पास करोगे ओन्टि बेंचर चलो एक काम करते हैं न अलग सी करते हैं ओन्टि बेंचर एकाउंट डेविट यहीं कर देते, 97,000 और बागी जो है वो profit on resale कर देते, यह 2000 रुपय का profit on resale होगे, फिर profit on resale कहाँ ट्रांसफर कर दोगे, आपको यहाँ थोड़ा सा दिक्कत हो रही होगी, मैं इसको correct कर देता हूँ, फ्रेंड आपने जो खरीदे है, 97 के खरीदे, यह 97 लिखती है आपने, अब आपने एक लाग चार जार में बेचे, एक लाग चार जार में पांसे जार रुपय आपने भ्याज के लिए लिए, तो बाकी कितने पैसे हैं, बाकी जो पैसे हैं, 2000 रुपय है, वो बेसिकली आपके profit हुए है, क्योंकि 97,000 में आपने खरीदा था, आपको टोटल एक लाग चार जार मिल रहा है, यानि कि 2000 रुपय प्रॉफिट है, जो profit on resale है, वो आप लिएंडल में transfer करेंगे, ठीक है ना, अब इसका जो last concept बचा है, वो concept है, sinking fund का, sinking fund मैंने बताया है, सबसे important concept है, सबसे important, आपको समझना है अच्छी तरह से, यस, चलिए, सु स्टार्ट करते हैं, फॉर्थ फंट, sinking fund, यह फॉर्थ concept है, sinking fund के लिए, आपको समझना होगा, कि sinking fund होता क्या है, यह कई बार आपने use किया होगा, कि इसी को हम लोग, कि डिवेंचर रिडेम्शन फंड, कि इसी को हम डिवेंचर रिडेम्शन रिजर्व, कोई भी नाम दे सकते हैं, concept treatment सबके एक ही है, ठीक है, तो इसको अच्छी तरह समझ लें, सिंकिंग फंड होता क्या है, पहले इस बात को समझें, सिंकिंग फंड में हम एक, हमें पता है, पात साल बाद एक liability हमारी generate होने बाली है, तो उस liability के लिए हम थोड़ा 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 पैसा एक separate जगह invest करना शुरू कर देते हैं, जब वो five years बाद liability आती है, तो जो हमने investment कर रखा है, उस investment को हम बेच देते हैं, और उससे जो पैसा आता है, कुछ पैसा अपना मिलाके हम पूरी वो liability पे करते हैं, यह आपको अच्छी तरह समझना होगा, first year में सबसे पहले हम क्या करेंगे, debenture issue करेंगे, debenture issue करने की entry क्या होगी, bank account debit to percentage debenture, debenture issue होगे हमारे, ठीक है, अब आगे देखें, दूसरी entry, debenture interest पहले हैं जो सब कुछ होगा, एक हम कितना पैसा हर साल जमा करेंगे, वो आपको question में दिया रहेगा, इसको बोलते हैं, annual appropriation, वो हम P&L appropriation से निकाल के, sinking fund, debenture redemption fund, debenture redemption reserve, जो भी question में नाम दिया हो, आप उस नाम से कर देंगे, तीसरी entry, sinking fund का हमें कहीं ना कहीं हम investment भी करेंगे, तो entry होगी sinking fund investment, अब यह sinking fund की जगे और वो जो नाम बताए हैं वो लिख सकते हैं, to bank, ठीक है, इसके बाद, चौती entry, जो भी आपकी debenture interest के P&L, transfers वगेरा हैं, वो सब होती रहे, ठीक है, यह first year की entry है, अब subsequent year की बात करें, subsequent year का मतलब, जो अगले 4-5 साल जब तक debenture quality नहीं होना है, तो subsequent years वर्ड यूज करेंगे, सबसे पहले तो interest received होगा, किस पर sinking fund जो investment आपने बना रखा है, अब मैं sinking fund की जगे मैंने दो नाम बता दिये ना, ये भी और ये भी, तो entry क्या होगी, bank account debit 2, interest on sinking fund investment, फिर दूसरी entry, जो ये interest on sinking fund investment है, ये transfer करोगे किस में, sinking fund में, तो entry होगी interest on sinking fund investment to sinking fund, ठीक है, तीसरी entry, जो हर साल पैसा निकालना है, जमा करने के लिए, annual appropriation, तो entry क्या होगी, Pender app account debit 2, sinking fund, ठीक है, और चोथी entry, investment आप made कर दोगे, तो entry होगी sinking fund investment account debit to bank, यहां तोड़ा आपको ध्यान देने वाला है, कि जितरा sinking fund में credit हुआ है, उत्रा ही investment करना है, यानि कि एक तो annual amount, plus interest, यह उस से आई एंट्री, sinking fund में जितना credit हुआ है, उतना ही sinking fund में debit को पर आपके, चलिए, अब हम आ जाते हैं, लास्ट येर पर, लास्ट येर का मतलब है, यह वो साल है, जिस साल में, डिवेंचर रिडीम होने है, तो सबसे पहले entry तो, interest received होगा, तो entry क्या होगी, bank account debit to, interest on sinking fund investment, फिर दूसरी क्या है, interest transfer कर देंगे, sinking fund में, interest on sinking fund investment to sinking fund, ठीक है, तीसरी entry, यहाँ तीसरी entry में आपको समझ रहा है, जो annual appropriation है, तो वो entry क्या होगी, P&LF to sinking fund, चौती entry से अब change आना शुरू जाएगा, यहाँ investment आपने made ना करके क्या करना है आपको, आखरी साल है, तो investment क्या करोगे आप, sold करोगे, जब आप investment sold करोगे तो entry क्या होगी, bank account debit to, sinking fund investment, अब हो सकता है, sinking fund investment में कुछ profit या लॉस हो जाए, balance of sinking fund investment, रिप्रेजेंट क्या करता है, profit और loss, transfer कर दोगे किसमें, सारी चीज़ें हम sinking fund में लिए जाके, file up कर देंगे, ठीक है, अब, छटमी entry, जो debentures है, उनको redeem करना है, तो debentures को redeem करने के लिए entry क्या होगी, जो भी percentage debentures है, to bank, जैसा आगया आपके पास, बेचने से, कुछ पैसा आपके पास हाई, अब यहां से थोड़ा सा confusion होता है, कई authors क्या करते हैं, sinking fund का balance, transfer कर देते हैं, जैंडर जबने, और कई-कई authors, यह some authors, ऐसे करते हैं, और कई लोग क्या करते हैं, face value of debenture redeemed, जो भी है, उसकी entry पास करते हैं, sinking fund to general, यह entry पास करते हैं, face value of debenture redeemed, balance of sinking fund, जो भी होगा, वो transfer कर देंगे, लेकिन कुछ लोग यह भी follow करते हैं, मुझे यह और वाला जबर है, आठ नमबर तक की entry वो ज्यादा समझ में आती है, बट मैंने कहां आपको दोनों बता दें, क्योंकि यह नहीं होना चाहिए, कि सिर्फ यह है, वो नहीं है, sinking fund के जितने भी questions हैं, बहुत अच्छे questions हैं, उन्हें दिहान से करना है, तभी आपको समझ आएगा, ठीक है friends, अभी हमने concept study किया है, अब हम इसके साथ questions करेंगी, तब आपको और चलेंगे, Thank you very much.